हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि सीडीपी के पेपर फर्स्ट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन मैं सॉल्व करवा रही हूँ। तो ये पेपर है दिसंबर 2019 वाला। तो इसमें जो भी सीडीपी के क्वेश्चन है उनको मैं सॉल्व करवाऊंगी। तो पहला प्रश्न लिखा है, भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी है? पहला विकल्प है जन्म पूर्व अवधि, दूसरा है प्रारंभिक बाल्यावस्था, तीसरा है मध्य बाल्यावस्था और चौथा है किशोरावस्था। तो सबसे पहले आपको अर्जन जानना आवश्यक है कि अर्जन क्या होता है। ये एक शब्द लिखा हुआ है। तो अर्जन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य ज्ञान को बूझने और समझने के साथ साथ शब्दों और वाक्यों को संप्रेषित करने और उपयोग करने की क्षमता प्राप्त करता है। तो यह अर्जन कहलाता है। भाषा के अर्जन एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि है प्रारंभिक बाल्यावस्था। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। इसकी उम्र क्या होती है? तीन से पाँच वर्ष। तो इस चरण में बच्चा चल सकता है, अपने परिवार के सदस्यों के साथ बातचीत करता है। बौद्धिक विकास जो है वस्तुओं के रंग, आकृति, आकार आदि को पहचान सकता है। तो दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है? पहला विकल्प है प्रसुप्ति अवस्था, दूसरा है सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास, तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा है उद्योग बनाम अधीनता अवस्था। तो लॉरेंस कोहलबर्ग एक अमेरिकी वैज्ञानिक, मनोवैज्ञानिक थे और इन्होंने नैतिक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन किया और इन्होंने नैतिक विकास के तीन स्तर बताए, ये मैंने आपको कई बार बताए हैं, और प्रत्येक स्तर में दो चरणों का इन्होंने वर्णन किया। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास। दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्रायः लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, यह किसका उदाहरण है? पहला विकल्प है जेंडर पक्षपात, दूसरा है जेंडर पहचान, तीसरा है जेंडर संबद्धता और चौथा है जेंडर समरूपता। तो कक्षा में शिक्षक क्या कर रहा है? परिचर्चा के दौरान लड़कियों की तुलना में लड़कों पर अधिक ध्यान दे रहा है, तो वह जेंडर पक्षपात कर रहा है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न है, शिक्षक को जेंडर पक्षपात नहीं करना है, सभी को समान समझना है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, चाहे वंचित वर्ग का बच्चा हो, चाहे वह विकलांग हो, यानी दिव्यांग बच्चा हो, लेकिन शिक्षक को क्या करना है, सभी को समान रूप से ही शिक्षित करना है, पक्षपात नहीं करना है। अगला प्रश्न है, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है? पहला विकल्प है जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा, दूसरा है जेंडर विशिष्ट भूमिकाओं को महत्व देना, तीसरा है जेंडर पृथक खेल समूह बनाना और चौथा है जेंडर पृथक बैठने की व्यवस्था करना। तो बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए तो कौन सी पद्धति प्रभावशाली होगी? तो जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा पहला विकल्प इसमें सही है। तभी तो बच्चे समझेंगे जब उस पर चर्चा की जाएगी, बच्चे समझेंगे तो पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। और परिचर्चाएँ जो हैं बच्चे के समग्र व्यक्तित्व को आकार देने या निर्माण करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, तो इसीलिए जेंडर पक्षपात के बारे में परिचर्चा पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों को ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया? पहला विकल्प है जॉन बी वाटसन, दूसरा विकल्प है लेव वाइगोत्स्की, तीसरा विकल्प है जीन पियाजे और चौथा है लॉरेंस कोलबर्ग। तो इसमें पूछा गया है कि किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चे के ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन और सामाजिक सांस्कृतिक विषय वस्तुओं के प्रभाव को महत्व दिया है? तो ये दिया है लेव वाइगोत्स्की ने, दूसरा विकल्प इसमें सही है। और बच्चे नन्हे अन्वेषक यानी नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, ये जीन पियाजे ने माना है। तो इसमें पूछा गया है कि सामाजिक और सांस्कृतिक विषय और जुड़ा हुआ है, तो इसीलिए दूसरा विकल्प इसमें सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं। जिगसा पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती है, नीला टुकड़ा कहाँ है? नहीं, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, जिससे यह जूता पूरा बन जाएगा। इस प्रकार की वार्ता को वाइगोत्स्की किस तरह संबोधित करते हैं? पहला विकल्प है व्यक्तिगत वार्ता, दूसरा विकल्प है जोर से बोलना, तीसरा विकल्प है पाड़ यानी ढांचा और चौथा है आत्मकेंद्रित वार्ता।
तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, व्यक्तिगत वार्ता। नजमा क्या कह रही है? खुद से बातें कर रही है कि नीला टुकड़ा कहाँ है, यह वाला नहीं, गाढ़े रंग वाला, यानी आत्मवार्ता है। तो इसीलिए इसे व्यक्तिगत वार्ता माना गया है। पहला विकल्प इसमें सही हो जाएगा, प्राइवेट स्पीच। अगला प्रश्न है, बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? पहला विकल्प है प्रबलन, दूसरा है अनुबंधन, तीसरा है मॉडलिंग और चौथा है पाड़ यानी ढांचा। तो बच्चों को संकेत देना और आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना पाड़ यानी ढांचा का उदाहरण है। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। पाड़ जो है ढांचा यानी पाड़, और इसे इसको ही ढांचा कहते हैं, स्कैफोल्डिंग कहते हैं इंग्लिश में। यह एक शिक्षण पद्धति है जो एक छात्र को एक समस्या को हल करने, किसी कार्य को करने या बाहरी सहायता के क्रमिक शेडिंग के माध्यम से एक लक्ष्य प्राप्त करने में सक्षम बनाती है। तो इसीलिए चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? पहला विकल्प है परिकल्पित निगमनात्मक तर्क, साध्यात्मक विचार। दूसरा विकल्प है संरक्षण कक्षा समावेशन। तीसरा है अस्थगित अनुकरण, पदार्थ स्थायित्व और चौथा है प्रतीकात्मक खेल विचारों की अनुत्क्रमणीयता। तो जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है। तो जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास की चार अवस्थाएँ बताई हैं। तो इसमें मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को जो विशेषित करता है वह है दूसरा विकल्प संरक्षण कक्षा समावेशन। दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी पियाजे की संरचना है? पहला विकल्प है स्कीमा, दूसरा है अवलोकन अधिगम, तीसरा है अनुबंधन और चौथा है प्रबलन। तो बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में कौन सी पियाजे की संरचना है? तो वह है स्कीमा। पहला विकल्प इसमें सही है। स्कीमा जो होता है ज्ञान की इकाइयों के रूप में कार्य करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? पहला विकल्प है विद्यार्थियों के लिए श्रेणी निश्चित करना, दूसरा है संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को सम, समझना, तीसरा है विद्यार्थियों के प्राप्तांकों के आधार पर उनको नामांकित करना और चौथा है रिपोर्ट कार्ड में उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण अंकित करना। तो आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों की स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझना, दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है।
आकलन जो है शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण अंग माना जाता है। तो दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है? पहला विकल्प है बुद्धि एक निश्चित योग्यता है जो जन्म के समय ही निर्धारित होती है। दूसरा है बुद्धि को मानकीकृत परीक्षणों के प्रयोग से सटीक रूप से मापा एवं निर्धारित किया जा सकता है। तीसरा है बुद्धि एक एकात्मक कारक तथा एक एकाकी विशेषक है। और चौथा है बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का समूह है। तो कौन सा बुद्धि के बारे में सही है ये पूछा गया है। तो बुद्धि जो है बहुआयामी होती है। बुद्धि सूचनाओं को समझने, अवधारणाओं को समझने और समस्याओं को सुलझाने की क्षमता के रूप में परिभाषित की जाती है। तो बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का एक समूह है। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है। इनमें से काफ़ी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों का प्रदर्शन कर रही है? पहला विकल्प है सृजनात्मक विचारक, दूसरा है अभिसारक, अभिसारिक विचारक, तीसरा है अनम्य विचारक और चौथा है आत्मकेंद्रित विचारक। तो रूही क्या कर रही है? हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है। तो इसमें पहला विकल्प सही हो जाएगा, सृजनात्मक विचारक। अगला प्रश्न देखते हैं। शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? पहला विकल्प है बच्चों को विद्यालय छोड़ने के लिए कहना। दूसरा है इस स्थिति को जैसी है स्वीकार कर लेना। तीसरा विकल्प है इन विद्यार्थियों से अपनी अपेक्षाओं को कम करना। और चौथा विकल्प है अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार करने के लिए नए तरीके ढूँढने चाहिए। तो शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम है तो शिक्षक को क्या करना चाहिए? अपनी शिक्षण पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों की सहभागिता में सुधार के नए तरीके ढूँढने चाहिए। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को पहला विकल्प है तैयार नहीं करना चाहिए, दूसरा है कभी-कभी तैयार करना चाहिए, तीसरा है सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए और चौथा है तैयार करने के लिए हतोत्साहित करना चाहिए। तो समावेशी कक्षा यानी सभी को समान रूप से शिक्षित किया जा रहा है, तो एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं।
पठन वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्षण क्या हैं? पहला विकल्प है न्यून अवधान विकार, दूसरा है अपसारी चिंतन पढ़ने में धारा प्रवाहिता, तीसरा है धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता और चौथा है एक ही गति विषयक कार्य को बार बार दोहराना। अब आपको हिंदी समझ में नहीं आ रही होगी, पठन वैफल्य इंग्लिश में देख लीजिए, लिखा है डिसलेक्सिया। अब आपको उत्तर भी समझ में आ जाएगा। डिसलेक्सिया क्या होता है? पठन विकार होता है, यानी धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख की गई समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में किस पर आधारित है? पहला विकल्प है व्यवहारवादी सिद्धांत, दूसरा है अशक्त बच्चों के प्रति एक सहानुभूतिक अभिवृत्ति, तीसरा है अधिकार आधारित मानवतावादी परिप्रेक्ष्य, तीसरा है मुख्यतः व्यावसायिक शिक्षा उपलब्ध करा करके अशक्त बच्चों को मुख्य धारा में शामिल करना। तो शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख की गई समावेशी शिक्षा की अवधारणा जो है अधिकार आधारित मानवतावादी परिप्रेक्ष्य पर आधारित है। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यह सुनिश्चित करता है कि 6 से 14 वर्ष की आयु के प्रत्येक बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा दी जानी चाहिए। ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से। पहला विकल्प है यंत्रवत यंत्रवत याद करने पर आधारित है। दूसरा है प्रबलन पर केंद्रित है। तीसरा है अनुबंधन द्वारा अर्जित है और चौथा है अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है। तो संरचनावादी ढांचे में अधिगम जो है प्राथमिक रूप से अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है, यानी अर्थ निर्माण की प्रक्रिया पर केंद्रित है। चौथा विकल्प इसमें सही है। यदि आपको हिंदी ना समझ में आई तो आप इंग्लिश देख लीजिएगा, तो आपको उत्तर सही से समझ में आ जाएगा। यहाँ से आप हिंदी जो है समझने में थोड़ी कठिन होती है, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिन्हें आसानी से नहीं समझ सकते, तो आप इंग्लिश में उसे समझ सकते हैं। तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। जैसे अभी आया था पठन वैफल्य, तो समझ में नहीं आ रहा था, जब उसकी इंग्लिश देखी तो आसानी से समझ में आ गया कि डिसलेक्सिया। इसी प्रकार से आपको कोई भी शब्द यदि समझ में ना आए तो आप इंग्लिश वाला वर्ड जरूर देखिएगा। अगला प्रश्न है, अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहजानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? पहला विकल्प है बच्चों को इन सिद्धांतों को अनदेखा करना चाहिए। दूसरा है बच्चों को दंडित करना चाहिए। तीसरा है प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों को इन बच्चों के इन सिद्धांतों को तीसरा विकल्प है बार बार याद करने के द्वारा एक ही सिद्धांत से बदल देना चाहिए। और चौथा है प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों को, बच्चों के इन सिद्धांतों को चुनौती देनी चाहिए। तो मैंने आपको पहले भी बताया है कि रटने वाले, दंडित करने वाले ये उत्तर नहीं होते हैं। बच्चों के इन सिद्धांतों को अनदेखा तो शिक्षक को करना ही नहीं है। तो ये तीनों गलत हो गए। चौथा विकल्प आपका उत्तर हो गया, प्रतिकूल प्रमाण एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों के इन सिद्धांतों को चुनौती देनी चाहिए। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? पहला विकल्प है केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर होना। दूसरा है बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना। तीसरा है यंत्रवत याद करना। और चौथा है योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित करना तथा वर्गीकरण करना। तो नामांकित करने वाले और वर्गीकरण करने वाले ये उत्तर होते नहीं हैं। केवल पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहना, यंत्रवत याद करना, ये तीनों ही गलत हो गए। जिस प्रकार से मैंने आपको बताया है कि किस प्रकार से विकल्प आपको हटा देने हैं, तो अब दूसरा विकल्प बचता है। तो यही प्रश्न का उत्तर है कि बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना, क्योंकि बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र की विशेषता पूछी गई है, तो दूसरा विकल्प इसमें सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे से हैं। पहला विकल्प है पूर्णतया अलग, दूसरा है स्वतंत्र, तीसरा है सन्निहित और चौथा है संबंधित नहीं। तो संवेग और संज्ञान एक दूसरे से सन्निहित हैं, जुड़े हुए हैं। तीसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। लिखा है, संरचनावादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला विकल्प है अधिगम पुनरुत्पादन एवं स्मरण की प्रक्रिया है। दूसरा है अधिगम यंत्रवत याद करने की प्रक्रिया है। तीसरा है अधिगम आवृत्तीय संबंध के द्वारा व्यवहारों का अनुबंधन है। और चौथा है अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है। तो यंत्रवत याद करने वाला ये तो विकल्प गलत हो गया। पुनरुत्पादन एवं स्मरण ये भी नहीं होगा। अधिगम आवृत्ति संबंध के द्वारा व्यवहारों का अनुबंधन है। चौथा विकल्प इस प्रश्न में सही है कि अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना की प्रक्रिया है, यानी ज्ञान के निर्माण की प्रक्रिया है। अगला प्रश्न देखते हैं।
विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने का क्या परिणाम है? पहला विकल्प है अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह एक प्रभावशाली तरीका है। दूसरा है यह विद्यार्थियों के दिमाग में भ्रांतियाँ उत्पन्न करता है। तीसरा है यह अवधारणाओं की समझ में अभाव पैदा करता है। और चौथा विकल्प है यह अवधारणात्मक समझ के बजाय कार्यविधिक प्रक्रियात्मक ज्ञान पर ध्यान केंद्रित करता है। तो विद्यार्थियों को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने के क्या परिणाम हैं? तो पहला विकल्प इसमें सही है, अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए यह एक प्रभावशाली तरीका है। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं। बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने से क्या प्रभाव पड़ता है? पहला विकल्प है बाहरी अभिप्रेरणा कम होती है। दूसरा है आंतरिक अभिप्रेरणा कम बढ़ती है। तीसरा है यह बच्चों को प्रदर्शन आधारित लक्ष्यों के बजाय निपुणता पर ध्यान देने के लिए प्रोत्साहित करेगा। और चौथा विकल्प है अधिगम में बच्चों की स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम होती है। तो प्रश्न में पूछा गया है कि बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड देना, तो इससे क्या होगा? अधिगम में बच्चों की जो स्वाभाविक अभिरुचि और जिज्ञासा है वह कम हो जाएगी। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है, क्योंकि यदि दंड दिया जाएगा तो बच्चे डरेंगे और यदि उन्हें पुरस्कार दिया जाएगा तो वह सिर्फ लालच में ही आकर अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करेंगे, लेकिन जो स्वाभाविक अभिरुचि और जिज्ञासा है वह कम हो जाएगी। तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएँ सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? पहला विकल्प है शारीरिक दंड, दूसरा है सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण, तीसरा है सतत एवं समग्र मूल्यांकन और चौथा विकल्प है निरंतर तुलनात्मक मूल्यांकन। तो कौन सी प्रथाएँ सार्थक अधिगम को बढ़ावा देंगी? शारीरिक दंड तो पहले ही काट दीजिए, सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण, सतत एवं समग्र मूल्यांकन। दूसरा और तीसरा इसमें सही है। दूसरा और तीसरा यानी दूसरे विकल्प में लिखे हैं तो दूसरा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं? पहला विकल्प है एक व्याख्यान देकर, दूसरा है प्रतियोगितात्मक अवसरों की व्यवस्था करके, तीसरा है बार बार यांत्रिक अभ्यास के द्वारा और चौथा है अन्वेषण एवं पर, परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध करके। तो शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं?
अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध कराकर। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न देखते हैं। एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? पहला विकल्प है, प्रत्येक छोटे कार्य के लिए भौतिक पुरस्कार देकर। दूसरा है, केवल प्रक्रियात्मक ज्ञान पर बल महत्व देकर। तीसरा है, गलत उत्तरों को अस्वीकार करके एवं दंडित करके। और चौथा है, बच्चों को सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके। तो प्रश्न में पूछा गया है कि प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधान कर्ता बनने के लिए किस प्रकार से प्रोत्साहित कर सकती है? तो चौथा विकल्प इसमें सही हो जाएगा, बच्चों को सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से घटित होता है? पहला विकल्प है शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल्यावस्था, दूसरा है प्रारंभिक बाल्यावस्था एवं मध्य बाल्यावस्था, तीसरा है मध्य बाल्यावस्था एवं किशोरावस्था और चौथा है किशोरावस्था एवं वयस्कता। तो पूछा गया है कि शारीरिक वृद्धि और विकास तीव्रता से किस अवधि में घटित होता है? तो वह होती है शैशवावस्था और प्रारंभिक बाल्यावस्था। पहला विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? पहला विकल्प है विकास जीवन पर्यंत होता है, दूसरा है विकास परिवर्त्य है, तीसरा है विकास आनुवंशिकता एवं पर्यावरण दोनों के द्वारा प्रभावित होता है और चौथा है विकास सार्वभौमिक है तथा सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रभावित नहीं करते। तो विकास का सिद्धांत नहीं है पूछा गया है, तो चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है विकास सार्वभौमिक है तथा सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रभावित नहीं करते। चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं, वैयक्तिक भिन्नताओं का विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है? पहला विकल्प है लोगों के द्वारा माता-पिता से प्राप्त आनुवंशिक संकेत पद्धति, दूसरा है जन्मजात विशेषताएं, तीसरा है आनुवंशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया। तो वैयक्तिक विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण पूछा गया है, तो आनुवंशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया, चौथा विकल्प इस प्रश्न का उत्तर है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है? पहला विकल्प है परिवार एवं पास पड़ोस, दूसरा है परिवार एवं मीडिया, तीसरा है विद्यालय एवं मीडिया और चौथा है मीडिया एवं पास पड़ोस। तो द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण पूछा गया है, तो वह है स्कूल यानी विद्यालय एवं मीडिया। प्राथमिक पूछा जाता तो परिवार एवं पास पड़ोस होता, द्वितीयक पूछा गया है इसीलिए तीसरा विकल्प इसमें सही है।
तो ये पेपर था दिसंबर 2019 वाला। किसी भी प्रश्न में आपको डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।